नमस्कार किसान भाइयों, हमारे यूट्यूब चैनल kheti kisani पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे paan jamuna 804 की, जो इम्प्रूव्ड वैरायटी है और जिसको पान कम्पनी ने बनाया है। इसको हम मंसूरी धान भी कहते हैं, जिसका उत्पादन बहुत अच्छा होता है। इसके दाने मध्यम मोटा, वजनदार एवं चमकदार होता है। आप इसकी नर्सरी जून के प्रथम सप्ताह में डाल सकते हैं तथा 20 से 22 दिन के बाद आप इसकी रोपाई खेत में कर दें। 8 से 12 किलो सीड एक एकड़ के लिए आप नर्सरी में डाल सकते हैं। किसान भाइयों, यह 140 से 145 दिन की वैरायटी है। जब सीड को नर्सरी में डाला जाता है उसी दिन से इसकी अवधि को माना जाता है। बात करते हैं इसके पौधे की ऊंचाई की, तो प्लांट हाइट 110 से 115 सेंटीमीटर होता है। यह एक अच्छे किस्म की प्रजाति है। इसकी डिजीज रेजिस्टेंस की कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है। यह बीमारी के प्रति सहनशील है, जैसे stem borer, leaf folder, sheath blast, blast आदि रोगों में यह सहनशील होता है। इसकी कुछ कमियां भी हैं, जैसे यह तना छेदक के प्रति सहनशील नहीं है। इसके दाने मीडियम बोल्ड होते हैं, जैसा कि आप खेत में देख रहे होंगे। पौधों की रोपाई होती है तो 22 दिन के बाद इसकी शुरुआती अवस्था में इसकी हाइट नहीं बढ़ती है और इसके बाद एकाएक इसकी हाइट बढ़ने लगती है जब फल आने लगते हैं। इसको पानी की भरपूर आवश्यकता होती है। यह धान आप निचले स्थानों पर लगा सकते हैं, जैसे नहर हो गया, बोरवेल हो गया, यदि आपके पास सिंचाई की अच्छी व्यवस्थाएँ हैं। कई राज्यों में इसका प्रदर्शन अच्छा रहा है, जैसे वेस्ट बंगाल हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश। किसान भाइयों, बात करते हैं इसके पैदावार की, तो यह बहुत अच्छा पैदावार देता है। इसकी पैदावार एक एकड़ में 30 से 32 कुंटल होती है और सामान्य दशा में 25 से 28।